प्रिय विद्यार्थियों, इस चैनल में आप सबका स्वागत है। आज टेस्ट होगा और टेस्ट नंबर ग्यारह चलेगा। दस टेस्ट अभी तक हो चुका और आए हुए क्वेश्चन का ही चल रहा है आपका सॉल्यूशन। जो क्वेश्चन पहले पूछ चुका है उसी का हम क्वेश्चन उठा रहे हैं। इस चलते इस पर विशेष हम लोग ध्यान रखेंगे। ग्रुप डी, एनटीपीसी, दरोगा, सिपाही सबको फायदा होगा। तो आए हुए क्वेश्चन का हम लोग सॉल्व अभी देख रहे हैं। क्वेश्चन हो जाएगा आपका सेट नंबर ग्यारह। तो ग्यारह का क्वेश्चन नंबर एक देखेंगे। एक में है कि किसी वस्तु को मुक्त रूप से गिरावट के दौरान, आंसर पहले लिख लें, इसका आंसर हो जाएगा ए, गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती है। अब देखिए, कोई वस्तु को अगर हम फ्रीली गिराएं, ऊपर से स्वतंत्र रूप से गिराएं, तो क्या होगा कि ऊपर से मान लें कि वस्तु को गिरा रहे हैं तो ऊंचाई कमते जाएगा, ऊंचाई कमेगा, इसका मतलब कि स्थितिज ऊर्जा का मान घटेगा, स्थितिज ऊर्जा क्या होगा, घटेगा। और जब स्थितिज ऊर्जा कमेगा तो गतिज ऊर्जा का मान बढ़ेगा, गतिज ऊर्जा बढ़ेगा। और स्थितिज ऊर्जा क्यों कम होगा? क्योंकि स्थिति ऊर्जा एच पर डिपेंड है। तो स्थिति ऊर्जा के लिए सूत्र हम लिखते हैं एम जी एच। तो जब एच कमेगा तो स्थिति ऊर्जा घट जाएगा, और स्थिति ऊर्जा घटने से गति ऊर्जा का मान बढ़ेगा। कारण कि किसी भी बिंदु पर कुल ऊर्जा क्या रहता है, नियत रहता है, अर्थात एक ऊर्जा बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा। तो जब हम ऊपर से नीचे कोई वस्तु को गिराएंगे तो स्थिति ऊर्जा का मान घटेगा तो गति ऊर्जा का मान बढ़ेगा। तो एक का कौन सा आंसर हो जाएगा, ए। तो क्वेश्चन हम लोग एक देख रहे थे, अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो। दो नंबर क्वेश्चन है, दूसरा में है कि कार, कार्बन का कौन सा समस्थानिक रेडियोधर्मी होता है और रेडियो कार्बन हो डेटिंग के लिए उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर पहले लिखेंगे बी, सी चौदह। सी चौदह का मतलब होता है कि कार्बन का परमाणु भार चौदह, कार्बन का समस्थानिक देखते हैं सी बारह सी चौदह। तो सी बारह का मतलब जिसका परमाणु भार बारह है, सी चौदह का मतलब इसका परमाणु भार चौदह है। तो इसका उपयोग सी चौदह पद्धति का जब हम उपयोग करते हैं तो इसको कहा जाता है कार्बन डेटिंग। कार्बन डेटिंग, इससे जीवाश्मों की आयु ज्ञात करते हैं। जीवाश्म का मतलब कि पहले जीव था, अब अब अवशेष के रूप में विद्यमान है। तो कार्बन डेटिंग से किसका यूज, किसका उम्र निकालेंगे, तो जीवाश्मों की आयु ज्ञात करते हैं, जीवाश्मों की आयु ज्ञात किया जाता है।
और जो हमेशा से निर्जीव रहा, जैसे पृथ्वी, पुरानी इमारतें, चट्टान, ये हमेशा से निर्जीव रहे, तो इसका हम आयु ज्ञात करते हैं यूरेनियम लेड विधि या यूरेनियम विधि द्वारा। वृक्ष की आयु एनुअल रिंग गिन करके ज्ञात करते हैं। वर्ष में दो एनुअल, वर्ष में दो रिंग बनता है पौधा में, जिसको कहा जाता है एनुअल रिंग, और उसको गिन करके हम वृक्ष की आयु ज्ञात करते हैं। तो यह हम क्वेश्चन नंबर दो का देख रहे थे वर्णन। प्रोटीन संकुचित और शिथिल होता है, इसके कारण पेशियां गतिमान होती है। तो पहले आंसर इसका लिख दें ए। देखिए प्रोटीन कई प्रकार के होते हैं, तो एक प्रोटीन होता है संकन-, संकुचनशील प्रोटीन, जिसके का-, कारण पेशी में सिकुड़ाव और फैलाव होता है। तो इसका आंसर हम लोग देंगे ए, यानी संकुचनशील प्रोटीन। और क्वेश्चन नंबर चार, चार में देखेंगे क्वेश्चन। क्वेश्चन चार में है कि पृथ्वी का द्रव्यमान है, पृथ्वी का द्रव्यमान पूछा है क्वेश्चन, तो इसका आंसर पहले दे दें डी, यानी सिक्स गुने दस के पावर बाय चौबीस के जी, चौबीस के जी। पृथ्वी का द्रव्यमान सिक्स इंटू टेन के पावर ट्वेंटी फोर के जी हो गया। तो कुछ का द्रव्यमान जान लीजिए, जो द्रव्यमान हमेशा पूछते रहता है, जैसे चंद्रमा का द्रव्यमान, चंद्रमा का द्रव्यमान इसका होता है सात दशमलव तीन चार गुने दस के पावर बाईस के जी चंद्रमा के लिए। और सूर्य का द्रव्यमान, सूर्य का द्रव्यमान ये होता है वन पॉइंट नाइन नाइन गुने दस के पावर तीस के जी। ये दोनों भी द्रव्यमान इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम लोग देख लेंगे। अब पृथ्वी का द्रव्यमान फाइव पॉइंट नाइन एट गुने दस के पावर चौबीस के जी, उसी फाइव पॉइंट नाइन एट को हम लोग लगभग छः लिखते हैं, तो आंसर हो जाएगा चार का डी। अब क्वेश्चन नंबर पाँच में देखेंगे कि कवक की कोशिका भित्ति खाली जगह बनी होती है, तो इसकी कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है, यानी आंसर हो जाएगा बी, काइटिन। अब देखिए इसमें चॉइस था एक लिग्निन, तो अस, ये स्क्लेरेन्काइमा प्लांट टिश्यू होता है, अस्थायी ऊतक में आता है, तो पैर स्क्लेरेन्काइमा में लिग्निन का जमा होता है, जिसके कारण वह निर्जीव हो जाता है।
लिग्निन हो गया, सेलुलोज तो पैरेन्काइमा मिलता है या प्लांट सेल में मिलता है, तो प्लांट कोशिका भित्ति में पाया जाता है, तो कोशिका भित्ति में सेल वाल किसका बना होता है, सेलुलोज का बना होता है। तो ये देख रहे थे पाँच का बी। अब देखते हैं छः नंबर। छः में है कि शुक्रवाहिका मूत्राशय से आने वाले ट्यूब के साथ जुड़कर एक सामान्य मार्ग का निर्माण करता है जिसे कहते हैं, तो आंसर हो गया मूत्र वाहिनी को लिखा जाता है यूरेटर। तो मूत्रवाहिनी और शुक्र नलिका दोनों आपस में मिलता है, तो दोनों को मिलाकर के हम लोग कहेंगे मूत्र वाहिनी। आंसर हो गया कौन सा, बी हो गया। अब क्वेश्चन नंबर सात, सात नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन सात में है कि एक समूह में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या, आंसर पहले लिखें बी, यानी समान होती है। देखिए आवर्त सारणी में उदग्र स्तंभ को हम लोग वर्ग कहते हैं, वर्ग को समूह भी कहेंगे, ग्रुप इंग्लिश में कहते हैं। तो वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर संयोजी इलेक्ट्रॉन संयोजकता दोनों समान होता है। और आवर्त में, आवर्त सारणी में आवर्त में बाएं से दाएं जाते हैं तो संयोजी इलेक्ट्रॉन का मान बढ़ता है। आवर्त में बाएं से दाएं जाते हैं तब संयोजकता पहले एक से चार तक बढ़ती है, उसके बाद धीरे धीरे घटते घटते शून्य हो जाती है। तो तीन पॉइंट जो अभी बोले ये इम्पोर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है। तो ये हम देख रहे थे क्वेश्चन नंबर सात। और अब क्वेश्चन नंबर देखेंगे आठ। आठ में कि डिगबोई खानों में से कौन सा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो हो गया तेल यानी सी, तो आठ का सी हो गया। अब क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ में है कि यदि पत्तियों की सरसराहट की तीव्रता दस के पावर माइनस इलेवन वाट पर मीटर स्क्वायर है, तब पत्तियों के सरसराहट के कारण तीव्रता का स्तर क्या होगा, ये क्वेश्चन है। अब देखिए तीव्रता का स्तर, ध्वनि की तीव्रता के स्तर के लिए सूत्र लिखते हैं कि एल बराबर लॉग आई बटे आई जीरो, तो हो जाएगा कितना लॉग, और आई दिया हुआ है दस के पावर माइनस इलेवन, और आई जीरो का मतलब होता है ध्वनि की सामान्य स्तर, ध्वनि की तीव्रता का सामान्य स्तर होता है दस के पावर माइनस बारह। अब इसको हल के दस के पावर माइनस बारह को ऊपर ले जाएंगे तो हो जाएगा दस के पावर वन, तो ये हो जाएगा वन। अब उन्हें लॉग टेन रहा तो लॉग टेन का मान वन, यानी वन आई बेल होता है तीव्रता का मात्रक।
तो बेल को हम डेसीबल में बदलेंगे तो 10 से गुना करते हैं तो एक बेल बराबर कितना, तो 10 डेसीबल। तो 10 डेसीबल अर्थात इसका आंसर हो जाएगा बी। 9 का हो गया बी। 10 में कि एक आदमी 20 किलोग्राम का भार भूमि से 5 मीटर की ऊंचाई तक उठाता है तो उसके द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? तो किया गया कार्य यानी डब्ल्यू बराबर लिखते हैं एम जी एच। तो एम जी एच, एम है 20, जी का मान दिया हुआ है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और एच है 5, गुणा करके आता है 1000 जूल, अर्थात 10 का आंसर हो जाएगा सी यानी 1000 जूल। अब क्वेश्चन देखते हैं 11, क्वेश्चन नंबर 11। 11 में देखिए कि विस्थापन ज्ञात करने के लिए हम प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक एक खाली जगह है बनाना होगा। क्या आंसर देंगे डी यानी सरल रेखा। देखिए विस्थापन क्या है, पहले जान लें विस्थापन क्या होता है। तो तय की गई न्यूनतम दूरी या एक निश्चित दिशा में तय की गई दूरी को कहेंगे विस्थापन। जैसे मान लेते हैं कि ए से बी तक जाना है तो इसके लिए कई के पथ हो सकते हैं, कई के रास्ते हैं। ए से बी हम ऐसे भी चलेंगे, इस तरह से भी जाएंगे और सीधा भी जाएंगे। तो तय की गई न्यूनतम दूरी कैसे होगा, स्ट्रेट लाइन दिखाएगा। ये हो गया तय की गई न्यूनतम दूरी, इसके अपेक्षा ही ज़्यादा दूरी पड़ेगा, इसके अपेक्षा ही ज़्यादा दूरी पड़ेगा। तो सरल रेखा क्या होगा, कम से कम दूरी के लिए। तो इसका आंसर क्या देंगे, आंसर इसका होगा डी। अब क्वेश्चन देखते हैं 12, क्वेश्चन नंबर 12। तो 10 का 11 का क्वेश्चन देखें और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12। 12 में है कि फ्लोएम खाली जगह के अतिरिक्त निम्नलिखित में से एक अन्य सभी से मिलकर बना है। माने एक को छोड़ करके कौन कौन है जिससे फ्लोएम बना है, तो एक को छोड़ करके यानी फ्लोएम वाहिका यानी बी, 12 का बी, फ्लोएम वाहिका, फ्लोएम का कोई पार्ट नहीं है। फ्लोएम में होता है सीव ट्यूब जिसको कहते हैं चालनी नलिका, कंपनियन सेल जिसको कहते हैं सखी कोशिका, फ्लोएम पैरेन्काइमा और फ्लोएम फाइबर जिसको आप कह रहे थे फ्लोएम रेशा। ले फ्लोएम ये वाहिका कोई टर्म नहीं है, इसलिए आंसर हो जाएगा बी। उसी तरह से जाइलम में, तो जाइलम में होता है ट्रैकिड, वेसेल, जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर, ये चार अवयव को मिला करके बनता है जाइलम। और जाइलम का काम क्या है, जल और खनिज लवण को पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाना और भोजन को पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाना किसके द्वारा, तो फ्लोएम द्वारा होता है। तो ये हम देख रहे थे क्वेश्चन नंबर 12 और अब देखेंगे क्वेश्चन 13।
क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है? क्वेश्चन नंबर तेरह में है कि यह आकृति एक स्प्रिंग के आकार के खिलौने में संपीड़न और विरलन को प्रदर्शित करती है। डार्क बैंड को क्या कहा जाता है? देखिए इस तरह का एक फिगर है, तो ये डार्क बैंड, तो ये डार्क बैंड क्या दिखा रहा है? संपीड़न। जब कण आपस में सट जाए, मिल जाए, तो इसको कहते हैं संपीड़न यानी कंप्रेशन, कंप्रेशन। और दूर दूर देख रहे हैं वो कहलाता है विरलन। विरलन को कहते हैं रेयरफेक्शन, रेयरफेक्शन। तो जब ये डार्क वाला दिखा रहा है संपीड़न, जब आपस में सट जाता है, जैसे स्प्रिंग खींच करके छोड़ते हैं, कहीं सटता है कभी दूर हटता है, तो जब सट जाता है तो हो गया संपीड़न, और दूर हटा तो उसको कहेंगे विरलन यानी रेयरफेक्शन। और संपीड़न विरलन होता है अनुदैर्ध्य तरंग में, माने लॉन्गिट्यूडनल वेव में बनता है संकुच ये संपीड़न और विरलन। और अनुप्रस्थ तरंग में बनता है शीर्ष और गर्त। तो अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण जैसे ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है, प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है। इस तरह से इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है। तो तेरह का आंसर कौन सा हो जाएगा? डी यानी संपीड़न। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह में क्या है? क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह में है कि निम्नलिखित में विटामिन ए का अच्छा स्रोत है। तो विटामिन ए किसे मिलता है? तो मुख्य रूप से गाजर में। आंसर इसका हो गया बी, गाजर में विटामिन ए। अब विटामिन ए का रासायनिक नाम कहीं पूछता है तो इसका रासायनिक नाम है रेटिनॉल, इसको कहते हैं रेटिनॉल। और ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी होती है। तो इस तरह से इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। तो ये चौदह का हो जाएगा बी। और अब देखेंगे पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में है कि आयनीकरण ऊर्जा की इकाई क्या है? तो इसे इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी हम आयनीकरण ऊर्जा को मापते हैं। यहाँ वोल्ट लिखा हुआ है, इसका हो जाएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट यानी ए।
सोलह नंबर क्वेश्चन, सोलह में कि निम्नलिखित में कौन सा कथन ध्वनि तरंग और प्रकाश तरंग के बारे में सही है। एक एक करके चॉइस देखना होगा। पहला है कि ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग है और प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ तरंग होती है, सही है। दूसरा चॉइस था दोनों अनुदैर्ध्य तरंग है, गलत है। ध्वनि तरंग अनुप्रस्थ और प्रकाश तरंग अनुदैर्ध्य भी गलत है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ए, यानी ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग और प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ तरंग। ऐसे याद रखेंगे, ध्वनि में आधा ध, अब अनुदैर्ध्य में भी आधा ध, तो ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य हो गया। अब प्रकाश प्र, अनुप्रस्थ में भी प्र, तो प्रकाश हो गया अनुप्रस्थ तरंग। इस तरह से भी हम लोग याद रखेंगे। तो अभी हम लोग क्वेश्चन देख रहे थे किसका, सोलह नंबर का, सोलह का हो गया ए। सत्रह क्वेश्चन देखेंगे, सत्रह, सत्रह में देखिए कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। जैसे शक्ति को हम लोग मापते हैं वाट में, उसी तरह से आयतन को किसे मापेंगे, लीटर में। तो आंसर हो जाएगा सत्रह का डी, डी यानी लीटर। और अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह में है कि ओम के नियम की सीमाएं, एक में है कि यह गैसीय चालक पर लागू नहीं होता है, सही है, ये ठोस चालक के लिए लागू होता है, धातु के लिए लागू होता है। दूसरा कि जर्मेनियम और सिलिकॉन जैसे अर्धचालक पर लागू नहीं होता, ये भी सही है कि अर्धचालक में ओम का नियम लागू नहीं होता है, अर्थात ये दोनों कथन सही है और आंसर हो जाएगा सी। अब पूछा जाता है इसमें कि ओम का नियम किस स्थिति में लागू होता है, तो यह नियम अचर ताप के लिए होता है। तो ये क्या देगा कि ओम का परिभाषा दें, तो अचर ताप पर किसी चालक से प्रवाहित विद्युत धारा विभवांतर के समानुपाती होता है, यह ओम का नियम हुआ। तो ये अट्ठारह का हम लोग सी देखें। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस में है कि निम्न में से कौन सा पेंटेन का समावयवी नहीं है। समावयवी का मतलब क्या होता है कि वैसे यौगिक जिनका अणुसूत्र समान हो किंतु संरचना सूत्र भिन्न हो, वो कहलाता है समावयवी। तब कह रहा है क्या कि पेंटेन का समावयवी नहीं है, तो है ओला दिखाते हैं पहले कि टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन एक चॉइस में है। तो पहले पेंटेन के लिए ये देखिए दो तीन चार पाँच, ये पेंटेन का सूत्र हो गया।
ये हो गया पेंटेन। आ, इसको कहेंगे नॉर्मल पेंटेन, सीधा स्ट्रेट चेन रहेगा, उसका नाम है नॉर्मल पेंटेन, नॉर्मल पेंटेन हो गया। ऐसा भी लिख सकते हैं हम लोग पेंटेन को, एक दो तीन, ये हो जाएगा टू टू डाई मिथाइल, दो नंबर पर एक दो, दो नंबर पर आपका मिथाइल ग्रुप है तो टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन हो जाएगा, तीन वो कार्बन हुआ इधर, सही है। और एक और इसका देख लीजिए, पर, पर यहाँ पर मिथाइल ग्रुप है तो टू मिथाइल अब ब्यूटेन हो जाएगा, सही है। तो ये आंसर हो जाएगा इसका बी, जो पेंटेन का आइसोमर्स नहीं है, तो आंसर हो जाएगा बी। उन्नीस का हो गया बी। और क्वेश्चन नंबर बीस देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बीस, बीस में है कि अंडप के निचले हिस्से के फूले भाग को क्या कहते हैं। अंडप को कहा जाता है कार्पेल, तो कार्पेल के नीचे वाला भाग देखिए ये हो गया कार्पेल, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है फ्लावर में, फ्लावर का मादा जनन अंग का नाम है कार्पेल, कार्पेल इसी को कहते हैं अंडप। और ये जो भाग देख रहे हैं ये वाला फूला हुआ, इसी का नाम है अंडाशय, अंडाशय को लिखते हैं ओवरी। और ओवरी में एक सूक्ष्म रचना है जिसका नाम है बीजांड, जिसको लिखते हैं ओव्यूल। और ऊपर में नलका का रचना है, इसका नाम है वर्तिका, वर्तिका को लिखते हैं स्टाइल। और सबसे ऊपर में देख रहे हैं रचना, इसका नाम है वर्तिकाग्र, स्टिग्मा। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? फूला हुआ भाग का है आधार की ओर में नीचे, तो अंडाशय हो जाएगा यानी ओवरी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, डी हो गया अंडाशय। और अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे। इक्कीस में है कि किसी भी गति से चलने वाले एम द्रव्यमान का एक कण किसी दूसरे एम द्रव्यमान वाले स्थिर कण के साथ टकराता है तो टक्कर के बाद पहले कण का वेग क्या होगा। जैसे मान लीजिए कि एम द्रव्यमान की कोई वस्तु है और एक कण आता है, इससे टकराएगा तो टक्कर के बाद क्या हो जाता है कि कण स्थिर हो जाता है, तो इसका मतलब इसका वेग हो जाएगा शून्य, यानी सी, इक्कीस का सी हो गया। जैसे एक द्रव्यमान की वस्तु को हम स्थिर मास के साथ टकराएंगे तो ये वस्तु क्या हो जाएगा, स्थिर हो जाएगा, और ये जो स्थिर था वो गति में आ जाएगा। तो आंसर कौन सा आ जाएगा, सी, इक्कीस नंबर का। और बाईस नंबर में देखेंगे क्वेश्चन नंबर बाईस, बाईस में है कि आधुनिक आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ एक वाले तत्व को कहाँ रखा जाता है। एक तत्व है जिसका विन्यास है दो आठ एक, तो आठ दो दस एक ग्यारह, यानी परमाणु संख्या ग्यारह किसका होता है, सोडियम का। तो जिसके बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है तो ये पहला समूह हो गया। तो संयोजी इलेक्ट्रॉन जितना रहेगा वो बतलाएगा संयोजी ग्रुप को। तो दो आठ एक है तो बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, संयोजी इलेक्ट्रॉन एक है, तो ये कहवा ग्रुप का तत्व हो जाएगा, तो पहला ग्रुप का तत्व हो जाएगा। तो इस समूह हो जाएगा वन, समूह वन यानी डी, इक्कीस का हो गया डी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, बाईस का हो गया डी। अब क्वेश्चन नंबर तेईस देखेंगे। तेईस में है कि मान लीजिए किसी दिए गए परमाणु की परमाणु संख्या सत्रह है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा। एक तत्व है जिसका परमाणु संख्या सत्रह है, तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी में आठ, आठ दो दस हो गया, और तीसरी में कितना बचा सात, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा, दो आठ सात, दो आठ सात, यानी आंसर हो जाएगा इसका डी। सत्रह किसका होता है, क्लोरीन का, सीएल का, सीएल का होता है सत्रह। और क्लोरीन आधुनिक आवर्त सारणी में देखें तो सत्रहवां स्थान। और अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस देखेंगे।
चौबीस में है कि लिटमस विलयन एक बैगनी डाई है जिसे निकाला जाता है किससे? तो लाइकेन से। लाइकेन से निकालते हैं हम लोग लिटमस विलयन, जिसका कलर होता है वास्तविक कलर बैगनी। तो चौबीस का हो जाएगा सी। लाइकेन क्या है? तो लाइकेन कवक और शैवाल का सहजीवी है, माने कवक और शैवाल एक साथ मिल करके और लाइकेन बनाता है। थैलोफाइटा समूह का ये पौधा है। और अब देखिए इसमें लिखा हुआ है रिक्सिया, तो रिक्सिया ब्रायोफाइटा समूह का पौधा है। ब्रायोफाइटा को कहा जाता है प्लांट ग्रुप का उभयचर। उभयचर प्लांट के लिए कौन होता है? ब्रायोफाइटा। इसमें आता है रिक्सिया, फ्यूनेरिया, मॉस। तो मॉस जो बी ग्रुप में बी चॉइस में है वो भी आता है ब्रायोफाइटा में। स्पाइरोगाइरा थैलोफाइटा समूह का पौधा है। थैलोफाइटा में वैसे पौधे आते हैं जिसमें जड़, तना, पत्ती विभेदित नहीं होता है। तो चौबीस का हम लोग देख रहे थे क्वेश्चन, और लास्ट है क्वेश्चन पच्चीस। चौबीस का सी हो गया। और अब पच्चीस में क्वेश्चन देख लीजिए। पहले क्वेश्चन है कि निम्नलिखित का मिलान करें। ए में है डाल्टन, बी है दस के पावर माइनस दस और कैलियम, कैलियम का कैल्शियम लिख दिया है, पढ़ेंगे हम लोग कैलियम। इधर है हाइड्रोजन का परमाणु, पोटासियम का लैटिन नाम और तत्व हेतु सर्वप्रथम चिन्हों का प्रयोग करने वाला। अब दोनों में हम लोग को मिलान करना है। तो डाल्टन, तो डाल्टन हो गए तत्वों हेतु सर्वप्रथम चिन्हों का प्रयोग करने वाला। तत्व के लिए चिन्ह जो दिया जाता है संकेत, तो दिए थे डाल्टन। तो एक का कौन सा हो जाएगा? तीन। एक का हो गया तीन। दस के पावर माइनस दस मीटर, ये हाइड्रोजन परमाणु का व्यास होता है, त्रिज्या होता है, हाइड्रोजन परमाणु की त्रिज्या। और कैलियम, कैलियम पोटासियम का लैटिन नाम है। तो अब कौन सा आंसर इसका हो जाएगा? सी हो जाएगा। तो पच्चीस का सी। तो इस तरह से अभी पच्चीस क्वेश्चन आप देख चुके। तो ये पच्चीस क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का है। बहुत से लोग कहे कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दें, तो ये क्वेश्चन सब प्रीवियस का ही दे रहे हैं। शनिवार और रविवार को जो टेस्ट चलता है वो पूरा आए हुए क्वेश्चन का ही होता है, इसलिए उस पर ध्यान देंगे और इस पर प्रैक्टिस भी करेंगे। जैसे लिखे उसको प्रैक्टिस भी में रखेंगे, चूँकि आया हुआ क्वेश्चन बहुत उपयोगी होता है और सबसे ज़्यादा उपयोगी होता है कि इसका डिस्कशन में अन्य क्वेश्चन जो निकल रहा है वो हमारे लिए ज़रूरी होगा। चूँकि आया हुआ क्वेश्चन कितना बार पूछेगा, बार बार तो एक क्वेश्चन पूछेगा नहीं, लेकिन उससे संबंधित जो कंसेप्ट वाला क्वेश्चन है वो तो पूछेगा ही, इसलिए कंसेप्ट बनेगा जो पूरा हम लोग इसको देखेंगे।
तो अब फिर अगला टेस्ट अगला दिन देखेंगे और मेहनत करते रहें। मेरी शुभकामना है आप टारगेट को हासिल करें। धन्यवाद।